तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल the exam helper में। तो आज के इस वीडियो में हम टारगेट SSC MTS GD का पार्ट 3 देखने वाले हैं। इससे पहले जो दो पार्ट हैं वो ऑलरेडी अपडेट कर चुके हैं, आप जाइए, अगर आपने नहीं देखे तो वहाँ से देखिए। हम इस वीडियो में टॉप 25 जो है प्रीवियस ईयर जीके के क्वेश्चन करते हैं जो कि आपके MTS और GD में पूछे गए थे प्रीवियस ईयर के, और टोटल ये 1500 जीके होने वाले हैं। आपका जो एग्ज़ाम है वो अक्टूबर में है MTS का, और उसके बाद आपका GD का होगा। ये देखिए इस तरीके से कुछ सोर्स है, ठीक है। और इसके दो जो पार्ट हैं वो अपलोड हो चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो देख लीजिए। हम यहाँ पर जो है मात्र 10 मिनट के अंदर 25 क्वेश्चन कराते हैं, ठीक है। कोई भी फालतू की बकवास नहीं की जाती, ठीक है। तो मैं आपको सबसे पहले सोर्स दिखा देता हूँ कि मैं सोर्स कहाँ से लेता हूँ, ठीक है। तो ये देखिए, ये कुछ इस तरीके की फाइल है जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको ही मालूम होगा, जब आंसर की आती है तो इस तरीके की फाइल आती है। तो ये MTS की फाइल है, ये GD की फाइल है। दोनों को हमने कंबाइन करके यहाँ से क्वेश्चन निकाले हैं जो बार बार रिपीटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं MTS और GD file में, और जो आपके आने वाले एग्जाम है उसमें डेफिनेटली वो क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आपने हमारा अब तक जो है चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए नेक्स्ट वीडियो की अपडेट तुरंत पाने के लिए, ठीक है। और हम अपने जो चैनल है हमारा उस पर जो है एग्ज़ाम रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी देते रहते हैं, जैसे एडमिट कार्ड या फिर कोई भी वैकेंसी निकली है तो मतलब उससे रिलेटेड देते रहते हैं, तो आप उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से, ठीक है। तो पहला हमारा क्वेश्चन पूछा गया था कि GST का पूरा अर्थ क्या है, यानी कि GST तो क्या हो जाएगा, goods and service tax, goods and service tax हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। तो अब ये पूछा जाएगा कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी GST कब लागू किया गया था, तो 1 अप्रैल 2017 को ये लागू किया गया था। ये डेट याद रखिएगा, 1 अप्रैल 2017 को। और 1 अप्रैल 2018 से, सॉरी 1 अप्रैल नहीं, 1 जुलाई 2017 को जो है ये लागू किया गया। और 2018 से जो है प्रत्येक वर्ष 1 जुलाई को GST दिवस मनाते हैं। और इसकी जो अध्यक्ष हैं वो कौन है, निर्मला सीतारमण, ठीक है। निर्मला सीतारमण जो कि हमारी वित्त मंत्री हैं, इसकी अध्यक्ष हो जाएंगी। सेकंड क्वेश्चन है, पत्तियों में मौजूद हरा रंग, ठीक है, जो पत्तियाँ होती है उसमें जो हरा रंग होता है वो किसके नाम से जाना जाता है, तो क्या हो जाएगा, क्लोरोफिल आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लोरोफिल। तो इसका तो आंसर हो जाएगा क्लोरोफिल। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि क्लोरोफिल जो होता है इसमें कौन सी धातु पाई जाती है, तो मैग्नीशियम धातु इसमें पाई जाती है, याद रखना आप, मैग्नीशियम, ठीक है, मैग्नीशियम धातु पाई जाती है, जिसका सूत्र होता है Mg, ठीक है। तो ये याद रखिए, बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन जो है ये रिपीट होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है डैश एक पक्षी है, ठीक है, डैश एक पक्षी है जो शांति का प्रतीक है, ठीक है, प्रतीक है, तो कौन सा हो जाएगा, कबूतर। कबूतर जो होता है एक शांति का प्रतीक होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, आर्किटेक्चर की जड़ने की तकनीक, यानी कि जो बिल्डिंग वगैरह होती हैं, जो भवन वगैरह होते हैं, उनको बनाने की एक तकनीक है जिसका क्या नाम है पिएट्रा ड्यूरा करके, ड्यूरा करके ये तकनीक है जिसकी सहायता से बिल्डिंग वगैरह भवन वगैरह बनाए जाते हैं। तो इसमें से जो है निम्नलिखित में से किस स्मारक, यानी कि ये चार आपको ऑप्शन दिए गए थे पेपर में और आपसे पूछा गया था कि निम्न में से किस में इस तकनीक का प्रयोग किया गया है। तो देख इंडिया गेट दिया था, Taj Mahal, gateway of India, Char Minar. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ताजमहल। एक सेकंड, ठीक है, तो ताजमहल जो है आपका जो है इसमें सही आंसर हो जाएगा। ताजमहल को जो है पिएट्रा ड्यूरा तकनीक से बनाया गया था, ठीक है। और किसने बनवाया था? शाहजहाँ ने बनवाया था मुमताज़ महल की याद में, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देख लेते हैं पाँचवें नंबर का कि नमक का जो रासायनिक नाम होता है वो क्या होता है? तो वो होता है सोडियम क्लोराइड, NaCl इसको बोलते हैं। क्या? NaCl, जो हो गया सोडियम और Cl यानी क्लोराइड, ठीक है। तो याद रखिएगा, फॉर्मूला भी आपसे पूछ लेता है, तो सोडियम क्लोराइड हो जाएगा नमक का फॉर्मूला। नेक्स्ट है लावणी। लावणी करके कौन से राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? तो लोक नृत्य, लोकगीत वगैरह ये तो आप मतलब रट के ही जाइएगा जितने भी हैं, हर शिफ्ट में 2 से 3 क्वेश्चन इससे पूछे गए हैं, ठीक है। तो किसका है ये लावड़ी? तो लावड़ी हो जाएगा महाराष्ट्र का। अब नेक्स्ट आपसे पूछ सकता है कि घूमर किसका है? घूमर, तो घूमर किसका हो जाएगा? राजस्थान का, ठीक है, राजस्थान का हो जाएगा घूमर, ठीक है। तो नेक्स्ट हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। पुस्तक, एक पुस्तक पूछी गई तो पुस्तक से भी आपको हर शिफ्ट में ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा, पुस्तक भी रट के जाइएगा, ओल्ड जो बुक है वो वाली। तो पुस्तक का नाम है इंडिया 2020, किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये बहुत ही फेमस है, डॉक्टर APJ Abdul Kalam के द्वारा ये बुक लिखी गई थी, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है देखिए फिर से एक और लोक मतलब नृत्य से आ गया, तो मतलब ये तो डेफिनेट है, 2 से 3 क्वेश्चन आपको मिलना ही मिलना है, ये आप बिल्कुल इस टॉपिक को ढंग से रट लीजिएगा। तमिलनाडु की प्रख्यात शास्त्रीय नृत्य शैली कौन सी है? तमिलनाडु की, तो कौन सी हो जाएगी? भरतनाट्यम जो है तमिलनाडु की हो जाएगी। नेक्स्ट है इंग्लिश चैनल। इंग्लिश चैनल को तैर कर पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो आरती साहा। ये तो कितनी बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है बता नहीं सकता मैं, ठीक है। और ये जो इंग्लिश चैनल है ये कहाँ पड़ता है? तो देखिए ये हमारा कुछ ब्रिटेन है इस तरीके से, ठीक है, ये ब्रिटेन है और यहाँ पर इंग्लिश चैनल है और नीचे फ्रांस लगा हुआ है। तो फ्रांस और ब्रिटेन के बीच में जो है हमारा इंग्लिश चैनल पड़ता है। इंग्लिश चैनल यानी कि जो नदी वो होता है समुद्र, उसको हम एक नाम दे दिया गया है, इनके बीच का जो है वो है अपना इंग्लिश चैनल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, ठीक है। तो नर्मदा जो नदी है, नर्मदा नदी जो कि मध्य प्रदेश में बहती है, ये कहाँ से निकलती है? तो ये अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। और यहाँ से टोटल 3 नदियाँ निकलती हैं, एक तो नर्मदा, एक है सोन, नर्मदा सोन, और तीसरी है जोहिला, ठीक है। तो 3 नदियाँ जो है निकलती हैं, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र, यानी कि जो भारतीय अर्थव्यवस्था इंडियन इकोनॉमी है उसका फर्स्ट जो सेक्टर, प्राइमरी सेक्टर कौन सा है? तो वो हो जाएगा कृषि, प्राथमिक क्षेत्र हो जाएगा कृषि। द्वितीयक पूछे तो आपसे हो जाएगा द्वितीयक, तो द्वितीयक हो जाएगा हमारा निर्माण का क्षेत्र, यानी कि जो बिल्डिंग वगैरह बनती है, भवन वगैरह, वो हो जाएगा। तृतीयक अगर पूछे, थर्ड पूछे, थर्ड, तो थर्ड हो जाएगा सेवा, यानी कि जो सर्विसेज होती हैं, जैसे होटल वगैरह में जाते हो आप या फिर कोई भी सेवा आप लेते हैं तो वो थर्ड में आता है। नेक्स्ट जो हो जाएगा वो हो जाएगा भारत का एक प्रमुख लौह अयस्क क्षेत्र है, यानी लौह अयस्क कहाँ पर पाया जाता है? तो उड़ीसा और झारखंड, ये दोनों ही जगह पर आपको जो है लौह अयस्क देखने को मिलता है।
ये आपको जो क्वेश्चन दिख रहे हैं ये प्रीवियस ईयर से लिए गए हैं हमने, जैसे कि आपको फाइल दिखाई गई थी, इसमें हमने कुछ भी ऐड नहीं किया है। टॉप 25 प्रीवियस ईयर होते हैं, 10 मिनट में आपको लगभग लगभग 10 मिनट के अंदर 25 क्वेश्चन करा दिए जाते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना और जल्दी से लाइक कर दीजिए, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो पूछा गया था आपसे, बैस्टिल जेल पर जनता के हमले की कौन सी घटना को जन्म दिया था? तो फ्रांस की क्रांति का जो जन्म हुआ था ये बैस्टिल जेल पर जनता का हमला जो हुआ था उससे इसको जन्म मिला था, फ्रांस की क्रांति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, डीएनए का पूर्ण रूप क्या हो जाएगा? डीएनए यानी कि डीएनए, तो deoxy ribonucleic acid, deoxy ribonucleic acid जो है आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1920 में कहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की बैठक हुई थी? तो नागपुर में हुई थी, और इसकी जो अध्यक्षता की थी वो की थी राघवाचार्य ने। किसने? राघवाचार्य ने की थी, ठीक है। ये अब याद रखिएगा, दो जगह 1920 में दो जगह बैठक हुई थी, एक हुई थी अपनी कोलकाता में, ठीक है, कोलकाता में, और दूसरी हुई थी नागपुर में, ठीक है। कोलकाता में अध्यक्षता की थी लाला लाजपत राय ने, ठीक है। तो अगर ये ऑप्शन में होता तो ये लगाना पड़ता, पर वहाँ पर ऑप्शन में ये था तो आपको नागपुर लगाना था, ठीक है। नेक्स्ट है कि डैश को लाइट ऑफ एशिया यानी कि एशिया की ज्योति के रूप में जाना जाता है। तो सबको मालूम है महात्मा बुद्ध जो थे इनको एशिया की ज्योति के रूप में माना जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हो जाएगा, मानव शरीर जो होता है इसकी सबसे लंबी हड्डी या सबसे बड़ी हड्डी पूछी जाए तो कौन सी जाएगी? फीमर, जो कि कहाँ पाई जाती है? जांघ में पाई जाती है, जांघ में, ठीक है, जांघ में पाई जाती है। और अगर सबसे छोटी पूछ ले तो वो हो जाएगी स्टेपीज, स्टेपीज, जो कि कहाँ पाई जाती है? कान में पाई जाती है, ये सबसे छोटी होती है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नॉमिनल जीडीपी के आधार पर भारत 2018, ये देखिए करंट का क्वेश्चन है जो कि उस समय पूछा गया था, ठीक है। तो नॉमिनल जीडीपी के आधार पर भारत 2018 में विश्व की कौन सी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था था? तो 7वें नंबर की था, और इस समय शायद भारत 5वीं या 6वें नंबर पर, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है क्योंकि अभी चेंज हो गया है डाटा कोविड-19 के कारण, ठीक है। अब देखते हैं श्रीलंका में गृह युद्ध, जो श्रीलंका के अंदर ही युद्ध चल रहा था वो कब समाप्त हुआ था? तो वर्ष 2009 में ये युद्ध समाप्त हुआ था। तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत सारे एग्जाम में आपको देखने को मिला होगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि श्रीलंका में गृह युद्ध वर्ष 2009 में समाप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है, कि निम्न में से कौन सा अंतःस्रावी यानी कि एंडोक्राइन तंत्र का नहीं है, तंत्र का हिस्सा नहीं है, ठीक है ना। तो निम्न में से कौन सी ग्रंथि है जो कि अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा नहीं है, यानी कि अंदर ही अंदर स्राव होता है वो नहीं है। तो लार ग्रंथि, आपको मालूम है लार जो बनती है मुंह में तो वो बाहर की तरफ बनती है ना कि अंदर की तरफ बनती है, ठीक है ना। तो लार ग्रंथि हो जाएगा। एक होता है लैक्राइमल ग्रंथि, जैसे अश्रु ग्रंथि बोलते हैं, तो ये भी आंसू भी हमारे बाहर की तरफ निकलते हैं, तो ये भी हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद है भारत देश का सबसे छोटा राज्य कौन सा है, ठीक है, भारत देश का। अब यहाँ पर कुछ नहीं दिया गया, ना जनसंख्या ना क्षेत्रफल, बट अगर ऐसा दिया और पर ऑप्शन में जो है आपका गोवा दिया गया था और सिक्किम नहीं दिया गया था, अगर सिक्किम भी होता तो हम फंस जाते, ठीक है। पर वहाँ पर गोवा दिया गया था, गोवा ही हमको लगाना पड़ेगा, जो कि क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे छोटा राज्य है। और अगर सबसे बड़ा पूछे क्षेत्रफल के आधार पर तो कौन सा हो जाएगा? राजस्थान, ठीक है, राजस्थान।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न देखिए ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन सी है? ठीक है, जो ओलंपिक हुआ था उसमें रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला तो वो हो जाएंगी PV Sindhu. वर्ष 2016 में जो रियो में ओलंपिक हुए थे, कहाँ पर? रियो में, ठीक है, यह भी याद रखिएगा 2016 में हुए थे, रियो में हुए थे। उसमें जो मात्र एक महिला जिन्होंने सिल्वर पदक जीता था वो थी PV Sindhu. और ये किस खेल से हैं? तो बैडमिंटन से हो जाएंगी, ठीक है, बैडमिंटन याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। जिन जेकस करके कोई व्यक्ति है, ये किससे एक प्रसिद्ध डैश है, तो क्या थे? ये चिंतक थे, ठीक है, चिंतक जो थे हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। जो सोवियत संघ है वर्ष डैश में टूटा था, सोवियत संघ यानी USSR, ठीक है, तो ये कब टूटा था? तो ये टूटा था 1991 में। फिर रसिया बन गया था और एक पार्ट अलग बन गया था रसिया से इधर होके जो यूरोप वाला पार्ट है, ठीक है। तो याद रखिए सोवियत संघ कब टूटा था? 1991 में। आप पूछा, एक करंट से पूछा गया था उस समय का, बट मैं आपको इस समय से अपडेट करके बता रहा हूँ कि भारत के जो वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश हैं वो कौन है, तो वो हो जाएंगे NV Ramana. कौन हो जाएंगे? NV Ramana. कौन से नंबर के हैं? 48th number के हैं। इससे पहले कौन थे? तो इससे पहले जो थे वो थे शरद अरविंद करके थे, शरद अरविंद, जो कि हमारे कौन से थे? 47 थे। और 48 कौन से हैं? NV Ramana. तो ये याद रखिएगा। तो I hope ये वीडियो आपको जो है पसंद आया होगा। हमने देखिए मात्र 10 मिनट के अंदर यहाँ पर 25 क्वेश्चन कर लिए हैं, ठीक है। ऐसे ही हम वीडियो आपको रोज़ अपडेट कराते रहेंगे, ठीक है। टोटल इसके पता नहीं कितने पार्ट होंगे, बट 1500 से ऊपर आपको क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।